नमस्कार दोस्तों, आज जीवन की सच्चाई से रूबरू होने का समय आ गया है। ज्यादा अच्छे बनने की चाह में हमें अपनी मानव स्वभाव की भूल नहीं करनी चाहिए। इस बौधिक कहानी के माध्यम से हम देखेंगे की ज्यादा अच्छा और सीधा इंसान बनना कैसे हमारे दुखी होने का कारण बन जाता है। एक बार एक व्यक्ती बौध भिक्षू के पास आता है और कहता है। महत्वपूर्ण काम में मेरी राय लेते। जबकि अपने दोनों भाईयों की तुलना में में सबसे ज्यादा काम भी करता। घर वालों की बात भी मानता हूं। माबाप की सेवा भी करता हूं और घर के सभी लोगों को खुश रखने की कोशिश करता हूँ लेकिन मेरी भावनाओं को कोई भी नहीं समझता सब मेरा फाइदा उठाते हैं आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है व्यक्ति की पूरी बात ध्यान से सुनने के बाद बौध भिक्षु कहते हैं कि किसने कहा कि तुम एक सीधे और अच्छे व्यक्ति हो असल में तुम एक अच्छे व्यक्ति होने का दिखावा कर रहे हो ये सुन उस व्यक्ति को बुरा महसूस हुआ लेकिन वो फिर भी बौध भिक्षु की बात सुनता रहा बौध भिक्षु ने उससे पूछा अच्छा बताओं कि तुम हर व्यक्ति की मदद क्यों करना चाहते हो क्यों तुम सबको खुश रखने की कोशिश करते हो व्यक्ति ने कहा ताकि सामने वाला मुझे भी खुश रखे मेरी हर बात माने मेरी इज़त करे मेरी भावनाओं को समझे और मुझे एक अच्छा इनसान माने बौद भिक्षू ने कहा तुम्हारी पहली समस्या है कि तुम दूसरों को खुश रखने का प्रयास कर रहे हो ताकि वो भी तुम्हें खुश रखे तुम अपनी खुशी दूसरों के अंदर ढूंड रहे हो तुम दूसरों की नजरों में अच्छा और खुश की तारीफ सुनने के लिए सामने वाली की जी हजुशूरी कर रहे हो और फिर उम्मीद कर रहे हो कि सामने वाला भी तुम्हारे साथ ऐसा ही व्यभार करेगा तो ऐसा नहीं होता क्योंकि कोई भी ऐसे व्यक्ति को गंभीरता से नहीं लेता जो लोगों की हर बात में हां में हां मिलाता है अब मैं तुम्हें कुछ ऐसी आदतें बताता जो तुम और तुम्हारे जैसे खुद को अच्छा मानने वाले लोगों के अंदर होती है पहली आदत खुद को अच्छा मानने वाले लोग ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि वो लोगों का ध्यान रखते हैं उन्हें लोगों की चिंता है इसी लिए यह सब की मदद करने पहुंच जाते हैं फिर चाहे सामने वाले को उनकी मदद की जरूरत हो या ना हो दूसरी आदत खुद को अच्छा मानने वाले लोग दूसरों से खुद की तारीफ के भूके होते हैं इसी लिए भी ज्यादातर मौकों पर वही काम करते हैं जिससे सामने वाला खुश हो और उनकी तारीफ करें अगर उन्हें लगता है कि किसी काम से सामने वाला नाराज हो जाएगा तो वह उस काम को हाथ तक नहीं लगाते तीसरी आदत खुद को अच्छा मानने वाले लोगों को लगता है कि उन्हें अपनी कम्यों और कमजोरियों को दूसरे लोगों से छुपाना चाहिए क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर दूसरों को उनकी कमियों और गलतियों के बारे में पता चल गया तो लोग उनका मजाग बनाएंगे, उनकी बेजती करेंगे, उन पर गुस्सा होगे और उन्हें एक कमजोर व्यक्ती मानेंगे चौथी आदत अच्छे लोग खुद की जरूरतों, खुद की प्रात्मिकताओं को सबसे उपर रखने से डरते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ऐसा करने से ही दूसरे लोग उन्हें स्वार्थी समझेंगे और फिर वो लोगों की नजरों में एक अच्छे इंसान नहीं रह जाएंगे पांचवी आदत खुद को अच्छा समझने वाले लोग मानते हैं कि वो केवल तभी खुश रह सकते हैं जब उनके आसपास का हर इंसान खुश रहे इसलिए वो अपने आसपास के हर व्यक्ति को खुश रखने की कोशिश करते हैं अब तुम्हें सुनने में लग सकता है कि इन आदतों में बुराई क्या है सबका भला करना तो अच्छी बात है लेकिन समस्या यह है कि खुद को अच्छा समझने वाले लोग असल में जैसे दिखते हैं वैसे होते नहीं है वै अंदर से कुछ और ही होते हैं जैसे कि पहला अच्छाई का दिखावा करने वाले लोग ज्यादातर मौको पर ईमानदार नहीं हो क्योंकि वो अच्छा बनने के चक्कर में दूसरों की बुराइ को भी छिपा देते हैं सामने वाले को कभी भी उसकी गल्तिया नहीं बताते और केवल वही बोलते और करते हैं जिस से सामने वाला खुश रहे दूसरा, खुद को अच्छा समझने वाले लोग दूसरों को खुश करने के पीछे इतने पागल होते हैं कि वो कई बार जरूरी और दूसरों के लिए महत्व पूर्ण बातों और कामों को भी उनसे छिपा कर रखते हैं और उन्हें बताते नहीं ताकि सामने वाला उनसे खुश रहे तीसरा, अच्छे लोग अपनी जरूरतों और कामों को महत्व नहीं देते इसलिए ये दूसरों से सीधे अपना काम करवाने से घबराते हैं जिसकी वज़ासे ये दूसरे लोगों के साथ चालाक़्ी करने की कोशिश करते हैं अपने जरूरी कामों को करवाने के लिए भी जैसे की सामने वाले की चापलूसी करना या फिर उसके किसी काम के बहाने अपना काम भी कर लेना चौथा, खुद को अच्छा मानने वाले लोग केवल पानी की उम्मीद से ही कुछ देते हैं ये इस बात का दिखावा तो करते हैं कि ये लोगों की मदद करना चाहते हैं लेकिन ये मदद सिर्फ इसी लिए करते हैं ताकि सामने वाला उनकी तारीफ करें इन्हें अच्छा इंसान समझे और जरूरत पढ़ने पर इनकी भी मदद करें लेकिन अगर इन्हें मदद के बदले मदद नहीं मिलती तो ये गुसा ही जाते हैं सामने वाले से अंदर ही अंदर नफरत करने लगते हैं और उससे बदला लेने का मौका ढूंडने लगते हैं पांचवा खुद को अच्छा दिखाने वाले लोग दूसरों को ना नहीं बोल पाते उन्हें मना नहीं कर पाते और दूसरों के काम करने के चक्कर में ये अपने और अपने परिवार के जरूरी कामों को भी पूरा नहीं कर पाते छटा अच्छे लोगों को लगता है ये सब ही उन्हें पसंद करें, सब ही इन से प्यार करें जिससे दूसरे लोगों को इनका दोस्त बनने या इनके साथ संबंध रखने में दिक्कत होती है क्योंकि यह हर किसी के सबसे पसंदीदा इनसान बनना चाहते है ये सारी बातें सुनने के बाद उस व्यक्ती ने बौध भिक्षू से कहा तो आपके कहने का अर्थ है कि हम एक अच्छे इंसान ना बने बलकि एक बुरे इंसान बन जाए और लोगों को फायदा उठाए बौध भिक्षू ने कहा नहीं, मैं तुम्हें बुरा इंसान बनने के लिए नहीं कह रहा लेकिन तुम्हें बहुत सीधा इंसान भी नहीं बनना है अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि एक व्यक्ती को कैसा इंसान बनने का प्रयास करना चाहिए दोस्तों, इंसानी स्वभाव और उसकी अच्छाई और बुराई के बारे में अगर सबसे ज्यादा किसी ने बात की है तो वो है अखंड भारत के निर्माता राजनीती के महापंडित आचार्य सुदर्शन जी जिन्होंने अपनी किताब सुदर्शन नीती में इंसानी स्वभाव और दुनिया भर की तमाम चीजों के बारे में विस्तार से चर्चा की है वो इतने बड़े घ्यानी और दूरदरश्टा थे कि आज हजारों साल बाद भी उनके द्वारा कही गई एक एक बात हमारे जीवन में पूरी सठीकता के साथ लागू होती है बौध भिक्षू ने कहना शुरू किया तुम्हें एक सीधा या दूसरों की नजरों में अच्छा इंसान बनने की तुलना में एक सुल्जा हुआ इंसान बनने का प्रयास करना चाहिए एक सुल्जा हुआ इंसान वो होता है जिसे सबसे अच्छा इंसान बनने का कोई शौक नहीं है वो जैसा है वैसा ही खुद को पसंद करता है वो जानता है कि वह एक इंसान है और उसमें बहुत सी कमिया है और वह अपनी कमियों को स्वीकारियता भी है एक सुल्जा हुआ इंसान ये भी अच्छे से जानता है कि उसकी और उसके परिवार की कुछ महत्वपूर्ण जरूरते हैं जिन्हें उसे उपर रखना होगा वरना उसके साथ-साथ उसके परिवार का जीवन भी परिशानियों में पड़ जाएगा हो सकता है कि उसकी ऐसी सोच की वजह से उसके आसपास के लोग, उसके मित्र या रिष्टेदार उससे नाराज हो जाएं लेकिन वो इसे भी स्विकारता है यहाँ पर बात स्वार्थी होने की नहीं है बलकि जीवन की सच्चाई को स्विकारने की है क्योंकि तुम बुद्ध नहीं हो गए हो, कि तुम्हारी कोई इच्छा ही नहीं है किसी से कोई उमीद नहीं है, या कोई जरूरतें शेश नहीं रही तुम एक साधरन इनसान हो और एक साधरन इनसान की सोच के साथ अगर तुम सब को खुश रखने का प्रयास करोगे तो तुम हमेशा दुखी रहोगे क्योंकि तुम्हारे भी सामने वाले से उम्मीदें बढ़ेगी और जब वो उम्मीदें पूरी नहीं होगी तो तुम दुखी हो जाओगे इसलिए जो इनसान कहता है कि मैं सब की मदद करूँगा सब को खुश रखूँगा और मुझे बदले में किसी से कुछ भी नहीं चाहिए यहां तक की अपनी तारीफ भी नहीं तो पहले उस इसान को बुद्धत्व प्राप्त कर लेना चाहिए क्योंकि एक आत्म ज्यान को प्राप्त व्यक्ती ही किसी से कोई उम्मीद नहीं रखता पर क्योंकि आत्म ज्यान को प्राप्त करना सब के बस की बात नहीं है इसलिए तुम्हें इस जीवन के सत्य को स्वीकारना होगा और खुद को शोशन का शिकार होने से बचने के लिए एक सीधा इंसान बनने की बजाए एक सुल्जा हुआ इंसान बनने का प्रयास करना होगा अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि एक सुलजे हुए इनसान में क्या-क्या विशेश्टाएं होती हैं पहली विशेश्टा ये अपनी और अपने चाहने वालों की जरूरतों को उपर रखते हैं इसका मतलब यह नहीं है कि ये लोग दूसरों की जरूरतों को कम समझते हैं या फिर दूसरों को गिराकर खुद उपर बढ़ने की कोशिश करते हैं बलकि इसका मतलब यह है कि ये लोग दूसरों की फालतू जरूरतों के लिए तब तक उपस्थित नहीं होते जब तक कि इनकी खुद की महत्वपूर्ण जरूरतें पूरी ना हो जाए हाला कि अगर कोई इनसान सच में मुसीबत में फंसा हुआ है और उसे इनकी सहायता की सख्त जरूरत है तब ही अपने महत्वपूर्ण कामों को पीछे रखकर उसकी सहायता के लिए उपस्थित हो जाते हैं और ये अपने से कमजोर और जरूरत मंद लोगों की भी अपनी हैसियत के अनुसार सहायता करने के लिए तयार रहते हैं ये बस अपना बेवजह शोशन नहीं होने देते और इस बात पर भरोसा रखते हैं कि अगर इन्हें सच में किसी की सहायता करनी है तो पहले इन्हें उसकी सहायता करने के लायक बनाना होगा और सक्षम बनने के लिए इन्हें अपनी जरूरतों का भी ध्यान रखना होगा क्योंकि एक इनसान खुद ही बहुत ज्यादा बीमार है तो फिर वो दूसरे बीमार व्यक्ती की मदद कैसे कर सकता है एक सुलजा हुआ इनसान इस बात को मानता है कि हर इनसान की अपनी कुछ जरूरतें और इच्छाएं होती है जिसका उसे ध्यान रखना चाहिए लेकिन खुद को अच्छा दिखाने वाला इनसान हमेशा दिखावा करने की कोशिश करता है कि उसकी अपनी कोई जरूरतें या इच्छाएं नहीं है इसलिए वो हमेशा दुखी रहता है दूसरी विशेशता एक सुलजा हुआ इनसान इस बात को अच्छे से जानता है कि वो अपने आसपास के हर इनसान को खुश नहीं रख सकता इसलिए वो केवल उसी इनसान को खुश रखने का प्रयास करता है जो उसके लिए माइने रखते हैं जो सच में उससे प्यार करते हैं उसकी परवाह करते हैं, लेकिन अगर उसकी बहुत कोशिश करने के बाद भी सामने वाला उससे दूरी बनाने का प्रयास करता है, उसे खुश नहीं रहता, या फिर उसके साथ सहज महसूस नहीं करता, तो फिर एक सुलजा हुआ इनसान ऐसे व्यक्ति से दूरी बनाने से भी पीछे नहीं हटता, फिर चाहे वो उसका कोई परिवारजन, सगा संबंधी या फिर मित्र क्यों नहीं हो, क्योंकि वो किसी से जबरदस्ती नहीं कर सकता, सिर्फ उसे खुश रखने, या सामने वाले की नजरों में अच्छा इनसान बनने के लिए, इस तरह वो खुद को ब विशेष्ता, एक सुलजा हुआ इनसान वैसा जीवन जीने का प्रयास करता है, जैसा वो जीना चाहता है, वो सिर्फ किसी दूसरे को खुश करने के लिए अपने जीने का तरीका नहीं बदलता, इसका मतलब यह नहीं है कि उनके जीने का तरीका ऐसा है जिससे लोगों को सम अस्या हो, वो बस दूसरे क्या कहेंगे, इस चक्कर में अपना मन मार कर नहीं रहता और खुल कर पूरे जोश और उत्साह के साथ अपना जीवन जीता है, उसे अपनी पसंद नापसंद पता होती है, इसलिए वो वहीं करता है जिसमें उसे खुशी मिलती है, उसे अच्छे से पता होता है कि वो कौन है उसे अपने आप में भरोसा होता है इसी लिए उसे किसी इंसान की छोटी चाप लूसी करके खुद को अच्छा दिखाने या खुद की तारीफ सुनने की जरूरत नहीं होती महात्मा ने आगे कहा अगर तुम अपने जीवन से संतुष्ट नहीं हो तो अपने आप से दो प्रश्ण पूछो पहला क्या मैं अपने लिए वो जिन्दगी बना रहा हूँ जो मैं असल मैं अपने लिए चाहता हूँ और दूसरा अगर मैं नहीं बना रहा तो क्यों नहीं बना रहा जब तुम इन दोनों सवालों के बारे में गहराई से विचार करोगे तब तुम जान पाओगे कि तुम अपनी मनचाही जिन्दगी सिर्फ इसलिए नहीं बना पा रहे हो क्योंकि तुम दूसरों के सामने अच्छा बनने का प्रयास कर रहे हो जिसकी वजह से तुम अपनी इच्छाओं और जरूरतों को प्रात्मिकता नहीं देते हो और दूसरों को ही खुश करने में लगे रहते हो इसलिए अगर तुम एक खुश हाल और मन चाहे जिन्दगी जीना चाहते हो तो एक सुल्जा हुआ इंसान बनने का प्रयास करो ना की सीधा इंसान इतना कहकर बौद भिक्षू मौन हो गए व्यक्ति को भी अब समझा चुका था कि उसे एक सुल्जा हुआ इंसान बनना है ना की सीधा उसने इतनी अमूल्य जानकारी के लिए बौद भिक्षू का धन्यवाद किया और वहां से चला गया दोस्तों अमीद करता हूँ कि आपको इस कहानी से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा